हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अंजू और आप लोगों का अंजू की किचन में स्वागत है आज की हमारी रेसिपी टमाटर की खटी मिठी लुंजी है जिसे आप रोटी चपाती स्टफ रोटी किसी के भी साथ खा सकते हैं इसके लिए मैंने एक टैन लिया है इसमें रिफाइन डालेंगे आप जाए तो घी भी डाल सकते हैं रिफाइन हमारा गरम हो गया है अब हम इसमें लालमिर्श डालते ह। सौफ डालेंगे, मेथी पत्ता डालेंगे, जीरा डालेंगे, कलोंजी के दाने और ये लास्ट में हिंग भी डाल देंगे मसाला हमारा जल गया है, अब इसमें हरा मिर्ज डाल देते हैं, ये अतरफ डाल देते हैं इसे थोड़ा चला लेते हैं, गैस क्यांस भी ही कर देंगे, अब इसमें मैं तमाटर जैसे मैंने 200 गनाम लिया है, इसमें मैंने कट कर लिया है, थोटे-थोटे कीटो में, इसमें थोड़ा चला लेते हैं, ये थोड़ा मेथी पत्ता भी मैंने लिया है, इसमें डाल देती हू आप चाहे तो धनिया पत्ता भी डाल सकते है, अब इसे मैं थोड़ा चला लेती हूँ, अब इसमें मैं नमक डालूँगे, नमक आप अपने अंदाज से डालिएगा, अपने स्वादा नुसार अपने अंदाज से डाल देंगे, ये थोड़ा हल्दी, हल्दी भी, हाफ पॉन मैंने लिया है, लाल मिर्च आप अपने कम तिखा काते हैं, तो आप उस हिसाब से डाल सकते हैं, ये धनिया, धनिया भी मैंने हाफ टीज़्पून लिया है, अब इसे फिर से चला लेंगे, गैस क्याज धीमी ही रखेंगे, अब इसमें हाफ कप पानी डालेंगे, पा समिनट के लिया धक कर छोड़ देंगे, और बीच बीच में इसे हिलाते रहना है, इसे एक बार हम चेक कर लेते हैं, अभी हमारा टमाटर सॉफ्ट नहीं हुआ है, अभी इसे और पकाना है, फिर से हम इसे पापस धक देंगे, एक बार फिर पूli डान एक चले इम ऐक कर लेती हूं ठ्लाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं अब मैं इसमें 100 ग्रम चिनी डाल जाती है यह चीनी हमारा 100 ग्राम है पूलुबगुतयों हम तमारे कीचें ने पीशें होते हैं साले मैंने यूज यूज़ किया हैं में बस इसे अब हम पांस मिनट और पकाएंगे और हमारा टमाटर का खटा मीठा लुंजी बन के तयार पांस मिनट हो गए है और अब ये बन के तयार हो गए है अब मैं गैस बन करती हूँ और इसे सर्विंग बॉल में निकालती हूँ देखिए हमारी टमाटर की है खटी मिठी लुंजी कितनी अच्छी लग रही है कलर भी इसके बहुत सुंदर आए है अब मैं इसमें थोड़ा सा धन्या का पत्ता उपर से शिरक दोंगे और थोड़ा सा किस्मिस भी डाल देंगे देखिए यह हमारा टेस्टी रेसिपी तयार है खटे मिठे टमाटर की लुंजी अगर आपको हमारी यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आगे आने वाली वीडियो आप तक सब से पहले पहुंच सके और आपको हमारी अगली कौन सी रेसिपी की वीडियो देखनी है प्लीज हमें कमेंट करके बताए चलिए मिलते हैं अब हमारी अगली वीडियो के साथ थैंक यू